अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's kitchen. आज मैं आपके साथ Qiwami sewai बनाने की रेसिपी शेयर करूँगी और इस रेसिपी को ट्रेडिशनल वे में बनाऊँगी। स्टेप बाय स्टेप इसकी कंप्लीट रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। बिना स्किप किए आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपसे कोई भी पॉइंट मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करेंगे रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर मैंने फ्लेम ऑन करके एक कढ़ाई को चूल्हे पर रख दिया है। इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप खालिस घी। आप वेजिटेबल घी भी ले सकते हैं, लेकिन खालिस घी में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें तीन से चार सब्ज़ इलायचियों को तोड़कर शामिल करेंगे और एक मिनट तक हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इस घी में हमें सेवइयों को फ्राई करना है। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम बारीक वाली सेवइयाँ ली हैं, जिनको हाथ से क्रश कर लिया है। इन्हें घी में शामिल कर देंगे और फ्लेम को इसके नीचे हल्का रखेंगे। अब हमें इसी तरह से लगातार चम्मच चलाते हुए हल्की आंच पर घी में इनको फ्राई करना है, जब तक कि इनके ऊपर गोल्डन कलर आ जाए। बस ये ध्यान रखना है कि फ्लेम को इसके नीचे हल्का रखना है और चम्मच लगातार चलाना है, वरना ये सेवइयाँ कहीं से डार्क और कहीं से लाइट हो जाएंगी, एक जैसा कलर नहीं आएगा। इसके अलावा ये जल भी सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने हल्की आंच पर लगातार चम्मच चलाते हुए घी में सेवइयों को फ्राई कर लिया है। आप देखें कितना अच्छा सा इनके ऊपर कलर आ गया है। तो बस अब इनको पैन में से निकाल कर साइड पर रख देंगे और अब उसी कुकिंग पैन में या कढ़ाई में डाल देंगे आधा कप फूल मखाने, दस से बारह काजू और दस से बारह बादाम। हल्की आंच पर लगातार चम्मच चलाते हुए इनको भी अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो ड्राई रोस्ट करने के बाद इनको मैंने एक बॉल में निकाल लिया है। अब इनको पहले रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा होने देंगे और फिर उसके बाद ग्राइंडर में पीस कर इनका पाउडर बना लेंगे। और नेक्स्ट अब फिर से उसी कढ़ाई में शामिल करेंगे दो चाय के चम्मच देसी घी। घी में शामिल करेंगे दो खाने के चम्मच चॉप किए हुए पिस्ते, दो खाने के चम्मच चॉप किए हुए बादाम और दो खाने के चम्मच किशमिश। अब इनको भी हल्की आंच पर इसी तरह से लगातार चम्मच चलाते हुए हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद ड्राई फ्रूट्स को मैंने एक बॉल में निकाल लिया है। इन्हें अभी एक साइड पे रख देंगे, इनको हमें ग्राइंड नहीं करना। और अब कढ़ाई में शामिल करेंगे चार कप या एक किलो चीनी। इस रेसिपी में जितनी सेवइयाँ होती हैं उससे चार गुना ज़्यादा इसमें चीनी ऐड होती है। दो सौ पचास ग्राम सेवइयाँ हैं तो एक किलो चीनी ऐड करेंगे और एक किलो या चार कप ही इसमें पानी ऐड होगा। लेकिन इसमें मैं एक कप दूध ऐड करूंगी, जिसकी वजह से मैंने इसमें तीन कप पानी के शामिल किए हैं। अगर आप दूध ना ऐड करना चाहें तो फिर आप इसमें चार कप पानी शामिल करें। अब साथ ही इसमें शामिल करेंगे एक चाय का चम्मच सब्ज़ इलायची का पाउडर और एक चाय का चम्मच Kewra essence. अगर आपको इसका फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा food color. और अब इसके नीचे फ्लेम को हाई करेंगे। हाई फ्लेम पर इसमें बॉयल आने देंगे।
SUGAR SYRUP में आप देखें अच्छे से बॉयल आ गया है। अब इसमें शामिल करेंगे एक कप full fat milk और वन फोर्थ कप देसी घी। एक बार मिक्स करेंगे और इसे मीडियम हाई फ्लेम पर छः से सात मिनट तक इसी तरह से पकने देंगे। लेकिन इससे ज़्यादा इसको बिल्कुल भी नहीं पकाना, क्योंकि अगर SUGAR SYRUP ज़्यादा थिक हो जाएगा तो सवैयाँ ऐड करने के बाद वो इसमें अकड़ जाएंगी, सख्त हो जाएंगी। तो तकरीबन छः मिनट हो गए हैं SUGAR SYRUP को पकते हुए। अब इसमें सवैयाँ ऐड कर देंगे। सवैयाँ ऐड करने के बाद अब इसे मज़ीद तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। यहाँ पर तकरीबन तीन चार मिनट हो गए हैं सवैयों को पकते हुए। आप देखें ये थोड़ी सी थिक भी हो गई हैं। अब जो हमने फूल मखाने, बादाम और काजू को पीसकर उसका पाउडर बनाया था वो ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें शामिल करेंगे दो खाने के चम्मच पिसा हुआ कोकोनट और इसके अलावा जो हमने घी में नट्स रोस्ट किए थे वो ऐड कर देंगे। एक बार तमाम चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और कवर करके हल्की आंच पर पाँच मिनट के लिए इसको पकने देंगे। फ्लेम को इसके नीचे बिल्कुल हल्का रखना है। तो पाँच मिनट के बाद यहाँ पर आप देखें सवैयाँ हमारी तकरीबन तैयार हैं। इस पॉइंट पर इसमें आधा कप खोया ऐड करके मिक्स करेंगे। अगर आप खोया ऐड नहीं करना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये होममेड खोया है जिसे मैंने घर में तैयार किया है। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर है, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देखें सवैयाँ तकरीबन पक चुकी हैं। अब हम इन सवैयों को गर्मा-गर्म डिश आउट करेंगे। तो रेसिपी पसंद आई हो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आप इसी तरह की मज़ीद रेसिपीज़ भी देख सकें। और लास्ट में इसके ऊपर इस तरह से थोड़ा सा खोया और थोड़े से नट्स डाल देंगे, जिस तरह भी आप इसको डेकोरेट करना चाहें। तो ट्राई कीजिएगा और फीडबैक भी दीजिएगा। इसी के साथ साथ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।